ओम गण गणपते नमः। जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके पास वैशाख मास के प्रथम यानी कि कृष्ण पक्ष की चतुर्थी, जिसे हम संकष्टी चतुर्थी के नाम से जानते हैं, उसके बारे में विस्तृतता से सभी जानकारियां शेयर करने जा रही हूं। इस संकष्टी चतुर्थी को दोस्तों विकट संकष्टी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है, जो कि वैशाख मास में आती है। तो दोस्तों, वैशाख मास की चतुर्थी तिथि कब प्रारंभ हो रही है कृष्ण पक्ष की, कब समाप्त होगी, व्रत हमें किस दिन रखना है, संकष्टी चतुर्थी व्रत में जो विकट चौथ है इस बार उसकी पूजा विधि क्या होगी, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा। आज के दिन चंद्रोदय का समय बहुत महत्व रखता है, क्योंकि चंद्रोदय के समय चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही संकष्टी चतुर्थी के व्रत को खोला जाता है। और आज किया जाने वाला महा उपाय, दोस्तों ये सभी जानकारियां इस वीडियो में आपको प्राप्त हो जाएगी, तो वीडियो को अंत तक संपूर्ण जानकारियों के लिए जरूर देखिए। देखिए, हम सभी जानते हैं प्रत्येक मास में दो संकष्टी चतुर्थी व्रत आते हैं, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। आज के दिन प्रथम पूजनीय भगवान श्री गणेश को समर्पित होता है और इस विधि विधान से अगर उनका पूजन किया जाए तो भगवान विघ्नहर्ता हमारे जीवन के हर संकट दूर कर देते हैं। तो वैशाख मास शुरू हो चुका है 24 अप्रैल से। तो वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि का प्रारंभ हो रही है, ये नोट कर लीजिए। देखिए, कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि 27 अप्रैल 2024 को सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट पर शुरू होगी और इसका समापन 28 अप्रैल को सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट पर होगा। उदया तिथि के मुताबिक विकट संकष्टी चतुर्थी व्रत 27 अप्रैल को रखा जाएगा। इस दिन देखिए हम गणपति की पूजा आराधना विधि विधान से करेंगे, तो पूजा का शुभ मुहूर्त जानना जरूरी है, तो शुभ मुहूर्त नोट कर लीजिए। पूजा का जो आज का शुभ मुहूर्त होगा वो है सात बजकर बाईस मिनट से सुबह के नौ बजकर एक मिनट तक। तो सुबह के समय ये पूजन का समय है। अब आज के दिन देखिए चंद्रोदय का समय बहुत महत्व रखता है, तो विकट संकष्टी चतुर्थी व्रत के दिन पूरे दिन का व्रत रखा जाता है और रात को चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाता है, मतलब व्रत खोला जाता है। तो विकट संकष्टी चतुर्थी व्रत के दिन चंद्रोदय रात के दस बजकर तेईस मिनट पर होगा। आप इसके बाद ही इस व्रत को चंद्र अर्घ्य के बाद में खोल सकते हैं। अब दोस्तों, हर संकष्टी चतुर्थी व्रत का एक महत्व होता है, तो विकट संकष्टी चतुर्थी व्रत का क्या महत्व है? देखिए, विकट संकष्टी चतुर्थी के दिन यदि विधि विधान से भगवान गणेश की आराधना की जाए तो सभी संकटों से छुटकारा मिलता है। इसके साथ ही गणपति अपने भक्तों की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। आज के दिन चंद्रमा का विधि विधान से जो भी जातक साधक पूजन करता है, चंद्र दोष उनके समाप्त होते हैं, मानसिक शांति की प्राप्ति होती है। आज चंद्रमा की पूजा करने से बच्चों के लिए, खासतौर पर माएँ संकष्टी चतुर्थी व्रत करती हैं तो बच्चों की आयु दीर्घायु होती है, उनके जीवन में हर प्रकार की सुख समृद्धि आती है, बच्चे अपना जीवन खुशहाल जीते हैं, उनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। तो आज विधि विधान से हम गणपति का पूजन करेंगे। तो आज आप सुबह स्नान आदि क्रियाओं से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प ले लें और आज प्रथम पूजनीय गणपति की विधि विधान से पूजा करें। देखिए, गणपति को संकष्टी चतुर्थी व्रत या कोई भी व्रत हो, इसमें आप बूंदी के लड्डू या मोदक अर्पित कर सकते हैं। गणपति को आपको आज के दिन अगर संभव हो सके तो दूर्वा जरूर अर्पित करनी चाहिए। 11 या 21 की गांठ बना लें। गणपति को लाल सिंदूर अर्पित करना चाहिए आपको। चंदन भी आप करें तो लाल चंदन से आप उन्हें तिलक करें, बहुत प्रसन्न होते हैं। हल्दी का तिलक आपको गणपति को करना चाहिए। फूलों में लाल फूल, अगर गुड़हल के फूल मिल जाएं तो बहुत अच्छा है, नहीं मिलता है तो कोई भी लाल फूल गणपति को अर्पित करें, गणपति को बेहद प्रिय है। इसके बाद में धूप दीप और संकष्टी चतुर्थी व्रत की जो कथा है, विकट चतुर्थी व्रत की, आपको पढ़नी चाहिए। अब आज के दिन भगवान की कथा के साथ साथ उनके मंत्रों का जप, आप जब पूजन कर रहे हो तो ओम गण गणपते नमः इस मंत्र का जप करते रहें, ओम श्री गणेशाय नमः इस मंत्र को ही जपते रहें। जो भी आपको सुविधा हो उस मंत्र का जप आप सही उच्चारण के साथ जरूर कीजिए और मन ही मन जो भी आपकी इच्छा है, जो भी कामना है, गणपति के सम्मुख आपको रखनी चाहिए। इसके बाद में अपनी कथा के बाद में गणपति की आरती उतारनी है। दोस्तों, अब आज के दिन देखिए, शाम में हम चंद्रमा का पूजन करेंगे, तो आज के दिन आपको अब कुछ उपाय हैं जो जरूर करने चाहिए। जैसे बहुत सरल से छोटे-छोटे उपाय बता दूं मैं आपको। आपने आज विकट संकष्टी चतुर्थी के दिन गणपति का पूजन किया है तो आप उनको गुड़ के लड्डू का भोग लगाएं। इस उपाय के करने से चतुर्थी के दिन आपके व्यापार में, आपकी नौकरी में तरक्की मिलती है और नए रास्ते खुलते हैं। आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं तो गणपति को भोग में गुड़ और घी आज के दिन अर्पित करें और उसके बाद इस प्रसाद को गरीबों को दान में दे दें। इस उपाय से आपको आर्थिक संकट से राहत मिलती है। तीसरा, आज के दिन गणपति को आपको अगर नौकरी में तरक्की चाहिए तो हल्दी की 5 गांठें अर्पित करें और इसके साथ ही रुद्राक्ष की माला से एक माला श्री गणाधिपतये नमः इस मंत्र का जप करें। अगर हो सके तो आज से लगातार 10 दिनों तक आपको इस मंत्र को जपना चाहिए। ऐसा करने से नौकरी में तरक्की मिलती है, धन लाभ के योग बनते हैं। मानसिक शांति चाहते हैं तो आज के दिन गणपति को आप पान का बीड़ा अर्पित करें। धन धान्य सुख समृद्धि घर में चाहते हैं तो आज आपको गौ माता को हरा चारा जरूर खिलाना चाहिए। तो 5 ये उपाय हैं विकट संकष्टी चतुर्थी के जो आज के दिन आपको जरूर कर लेना चाहिए। शाम के समय जो मैंने चंद्रोदय का समय बताया है, आपको चंद्रमा को अर्घ देना है।
जल में आपको थोड़ा सा दूध, अक्षत, एक लाल पुष्प डाल करके अर्घ देना है। उसके बाद में धूप दीप चंद्रदेव को भी आप दिखाएं और इसके बाद में आप व्रत को मीठा खा करके खोल सकते हैं। संकष्टी चतुर्थी के व्रत में एक समय मीठा भोजन का विधान है, आप मीठा अन्न का भोजन कर सकते हैं। आप चाहें तो आप फलाहार भी रह सकते हैं। तो इस प्रकार से विधि विधान से आपने विकट संकष्टी चतुर्थी व्रत कर लिया संपन्न, और जो ये उपाय हैं जरूर कीजिए। अब जो लोग व्रत नहीं रख पाते हैं, कम से कम इन उपायों को जरूर कीजिए, इससे भी आपको बहुत लाभ प्राप्त होगा। तो उम्मीद करती हूँ ये जो सभी जानकारियां मैंने आपके साथ विकट संकष्टी चतुर्थी व्रत के बारे में शेयर की है आपके लिए उपयोगी होगी। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी है ये, और दोस्तों आज के दिन ये उपाय अगर हम करते हैं तो गणपति को बड़ी आसानी से हम प्रसन्न कर पाते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, आगे अपने दोस्तों परिचितों तक शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारी आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।